जै हिंद नमस्कार दोस्तो स्वाकत करता हूँ एक फिर से एक निवड़ो के साथ डिवलप इंडी एक्स्प्रेस में दोस्तो मितला के राजधानी दर्भंगा से फिर से एक नई ट्रन के पर चालन शुरू करने जारा यह रेल्वे और कर भी चुकी है जिसका पहला रन कल के दिन था और उस दिन ये पहली बार एस्पेσιल ट्रेन बन करके दर्भंगा से रावान होई है और यह ट्रेन दर्भंगा से केरल लियाने की एरना कुलम को जोडती है तो दोस्तो कुछ जल्दी बाजी में इस ट्रेन को रेलवे द्वारा इंट्रड्यूस भी किया गया है और इस दुरान कई आत्रियों ने इसका फायदा भी नहीं उठा सके हैं और एक काद दीन के अंतर में कितने टिकट भी केंगे अब धीरे-देर करके इसके चार फेरे ही चलाने है और धीरे-देरे करके जानकारी पहुंचेगी तब इस ट्रेन से लोग को लाव मिल सकेगा तो दोस्तो इसी बारे हम बात करेंगे इस ट्रेन के बारे हम संपोर्ण जानकारी इसे पहले कि आपनी चलने को सब्सक्रेब नहीं सो मवार को और यह ट्रेन कल के दिन से रावाना हो चुकी है 21 बज के 15 मिनट पर यानि कि रात के 9 बज के 15 मिनट पर यह दरभंगा से रावाना होती है और समस्तिपूर 22 बज के 30 मिनट पर बरोनी 22 बज के 40 मिनट पर क्यूल रात के 1 बज के 5 मिनट पर इस रास्ते सो करके बोकारो, राची, हटिया, राउर किला, भीजय नग्रम, विसाखा, पतनम, काटपाड़ी के रास्ते ये एड़ना कुलम को 6 वजे ब्रहस पतिवार को पहुँचा देती है और इसी दौरान ब्रहस पतिवार के दिनी एड़ना कुलम से रावाना होती है फिर से नौ बजे रात को और इसी रास्ते से होकर के फिर से बरवनी समस्ती पूर्ग रास्ते दरभंगा को साड़े छे बजे सुबह को पहुचा देती है तो दोस्तो इस ट्रेन की बुकिंग भी चालू हो चुका है और कई लोग भी यातरा कर चुके हैं कर भी रहे हैं और यह नई एस्पेसल ट्रेन दरभंगा से पहली बार एड़ना कुलम के बीच चल रही है तो इसका फायदा भी भरफूर उठाईए और आप लोग इसके ज़्यादा ज़्यादा बुकिंग कीजिए और अब यह ट्रेन फिलाल दरभंगा से 12 दिसंबर तक चलेगी और वहीं एड़ना कुलम से 15 दिसंबर तक चलेगी इसकी अलाबाद 0, 32, 33 और 54 वेंगलूर्स दानापूर के बीचलने वाली इस ट्रेन को भी एक्स्टेंड कर दिया गया है यह भी एस्पेसल ट्रेन है जिसको पूजा एस्पेसल के तोर पर चलाया जा रहा था और यह ट्रेन भी 12 दिसंबर और 15 दिसंबर तक चार-चार फिर बंदया हो तो वीडियो को लाइक अबसे कीजेगा मिलते हैं किसी आने वीडियो में तो अब तक ले जय हिंद एंड जय भारत